दोस्तों, bajaj housing finance limited की बात करें तो यहाँ पे कुछ बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, कुछ लेटेस्ट टारगेट निकल के आ रहे हैं। स्टॉक आप देख ही सकते हो कि 130 के आसपास काफ़ी समय से आपको कंसोलिडेटेड होता हुआ दिखाई देगा। इसमें कुछ अप डाउन जरूर हुई है, लेकिन सीमित दायरे में स्टॉक ट्रेड कराए। अब बाज़ार में भी काफ़ी बड़ी गिरावट हो गई है, ऐसे में स्टॉक तो थोड़ा नीचे आना ही था, लेकिन क्या एक अच्छी खरीदारी का मौका निकल कर आया है? आने वाले समय क्या bajaj housing finance ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है? क्योंकि बजाज ग्रुप की एक कंपनी है और बजाज ग्रुप के शेयरों में आपने देखा ही होगा कि बहुत ही शानदार हमने तेज़ी देखी है, सात आठ आठ हज़ार तक प्राइस जाते हुए दिखाई है bajaj finance की। क्या ऐसे में ये भी स्टॉक आने वाले समय कुछ बड़ा कमाल करेगा? जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से ज़रूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले bajaj housing finance के कारोबार की बात कर ले तो स्टॉक की शुरुआत हुई बिल्कुल फ्लैट एक सौ उनतीस पर, जो गुरुवार की क्लोजिंग थी। इंट्राडे में एक सौ अट्ठाईस का लो बना, यानी स्टॉक के अंदर गिरावट भी हुई, लेकिन निचले लेवल से कुछ रिकवरी देखने को मिली, जिसकी वजह से 130 का इसने हाई बनाया और अंत में क्लोजिंग 129 के आसपास रही, लगभग फ्लैट क्लोजिंग रही है पॉइंट वन टू परसेंट की तेज़ी के साथ। यानी स्टॉक बिल्कुल देख सकते हो कि एक सीमित दायरे में ही ट्रेड कर रहा है, कोई ज़्यादा उठापटक इस स्टॉक में फिलहाल दिखाई नहीं दे रही है। अब bajaj housing finance के इस महीने की शुरुआत देखें तो स्टॉक 137 के आसपास था, ढाई परसेंट की तेज़ी बनी। उसके बाद 4 नवंबर और 5 नवंबर को दो दिन स्टॉक के अंदर गिरावट हुई, जिसकी वजह से स्टॉक फिर से 135 के आसपास आ गया और लगभग यहाँ पे 2% की गिरावट हुई। उसके बाद दो दिन इसने फिर तेज़ी बताई, जिसकी वजह से स्टॉक 138 पर फिर से चला गया 7 नवंबर तक, और यहाँ पे लगभग 2 से ढाई परसेंट की तेज़ी बनी। उसके बाद जैसे बाज़ार में गिरावट का माहौल बना, उसी हिसाब से 4 ट्रेडिंग सेशन में इसमें भी भारी गिरावट हुई और 8 नवंबर से लगातार जो गिरावट शुरू हुई, जिसकी वजह से 13 नवंबर को स्टॉक आ गया 129 के आसपास। जो स्टॉक 135 के ऊपर था वो 130 के नीचे आ गया। इस दौरान लगभग 7% की हमने गिरावट देखी है, लेकिन 14 नवंबर को फिर से इसने एक पॉजिटिव क्लोजिंग दी। इससे एक बात तो समझ में आ रही है कि बाजार अगर साथ देगा तो स्टॉक यहाँ से बेहतर कर सकता है। अब bajaj housing finance limited को लेकर मार्केट एक्सपर्ट अपनी राय दे रहे हैं, इसको क्या सेल करना चाहिए या स्टॉक को होल्ड करना चाहिए। तो bajaj housing finance limited के ipo ने एक ज़बरदस्त हाइप क्रिएट किया था और आप देख ही सकते हो कि सत्तर रुपये में ipo दिया था और लिस्टिंग 140 के आसपास लगभग हुई डबल, और उसके बाद 188 तक चला गया स्टॉक और उसके बाद में स्टॉक गिरते हुए फिर नीचे आ गया। तो 188 से हाई बना के 129 के आसपास गया, जो 18 नवंबर 2024 के हिसाब से जो प्राइस है।
तो स्टॉक में बड़ी गिरावट के बाद जो इन्वेस्टर है वो भी बहुत ज़्यादा चिंतित हो गए। उनके ये मन में सवाल भी आते हैं कि क्या स्टॉक को होल्ड करके रखना चाहिए, क्या आने वाले समय बेहतर करेगा या फिर एक बार इस से बिकवाली करके निकल जाए। तो bajaj housing finance लिमिटेड को लेकर लक्ष्मी श्री इन्वेस्ट के अंशुल जैन का कहना है कि bajaj housing finance लिमिटेड का जो स्टॉक है वो काफ़ी बेहतर है लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने के लिए। जो भी इन्वेस्टर इसको होल्ड करना चाहते हैं वो इस लेवल पे होल्ड कर सकते हैं और कम से कम आपको इसको पाँच साल का नज़रिया देना होगा। फाइव ईयर के हिसाब से आप इसमें निवेश करें और इसकी जो बाइंग प्राइस है वो देख सकते हो कि फ़िलहाल जो है 125 से 115 की रेंज दिखाई दे रही है। इस लेवल पे आप इसमें ख़रीदारी कर सकते हैं और एक देख सकते हो कि ये जो रेंज है आने वाले समय, यह आपको एक ट्रेडिंग रेंज जो काफ़ी समय तक दिखाई दे सकते हैं, लेकिन इसका जो सपोर्ट है इस समय अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे 115 का एक सपोर्ट दिखाई दे रहा है और आने वाले समय इसी लेवल के आसपास आप खरीदारी कर सकते हैं। अंशुल जैन का कहना है कि पॉजिटिव माहौल बनेगा तो स्टॉक आराम से फिर से 140 145 की रेंज में जा सकता है बहुत जल्द, लेकिन जो इन्वेस्टर है उनको लंबा नज़रिया लेके ही इसमें चलना चाहिए। कम से कम आप उसको ढाई साल के लिए होल्ड करें और आने वाले समय ये आपको बहुत ही बेहतर दे सकता है। और अगर आप इसको पाँच से आठ साल के लिए होल्ड करते हैं तो ये आपके लिए मल्टी बैगर साबित हो सकता है। लेकिन अगर आप इसको सिर्फ दो से तीन महीने के लिए होल्ड करना चाहते हैं तो आपको एक सौ एक सौ चालीस से एक सौ पैंतालीस का आपको टारगेट देखने को मिल सकता है। तो क्लियरली देख सकते हो कि अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हो तो ये एक बड़ा मल्टी बैगर साबित हो सकता है। फिलहाल स्टॉक का अगर हम रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स यानी आरएसआई की बात करें तो ये 35.8 के आसपास है। अगर थर्टी रुपये से नीचे होता है तो स्टॉक ओवरसोल्ड जोन में कहा जाता है और सेवेंटी के ऊपर है तो ओवरबोट जोन में होता है। फिलहाल स्टॉक ना ओवरसोल्ड जोन में है न ही ओवरबोट जोन में है। अब एक बार हम रिजल्ट को देख लेते हैं, इस बार क्वार्टर टू का रिजल्ट पिछले बार के मुकाबले कैसा बेहतर रहा है। तो सबसे पहले बात करें रिवेन्यू की, तो इस बार 2410 करोड़ का रिवेन्यू बताया। पिछले क्वार्टर में जून क्वार्टर में ये 2209 करोड़ के आसपास था, तो काफ़ी अच्छी वृद्धि हुई है रिवेन्यू में। बात करें कंपनी के खर्च की तो इस बार 179 करोड़ का खर्च बताया, पिछले क्वार्टर में ये 170 करोड़ के आसपास था। तो जिस हिसाब से रिवेन्यू बढ़ा उस हिसाब से खर्च भी बढ़ा है कंपनी का। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो इस बार 2219 करोड़ के आसपास ऑपरेटिंग प्रॉफिट रहा है, जो पिछले क्वार्टर में यानी क्वार्टर वन में 2027 करोड़ के आसपास था। तो काफ़ी अच्छा ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी बढ़ा है। अब ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो इस बार 93 परसेंट के आसपास रहा है, जो पिछले क्वार्टर में 92 परसेंट के आसपास था। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में भी वृद्धि हुई है। अदर इनकम बिल्कुल नहीं है कंपनी की। फिलहाल इंटरेस्ट देखें तो 1514 करोड़ के आसपास, जो पिछले क्वार्टर में 1399 करोड़ के आसपास था। अब प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें, इस बार 708 करोड़ का बताया प्रॉफिट बिफोर टैक्स, जो पिछले क्वार्टर में 630 करोड़ के आसपास था। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में भी वृद्धि हुई है।
नेट प्रॉफिट की बात करें तो इस बार 546 करोड़ का नेट प्रॉफिट बताया, जो पिछले क्वार्टर में 483 करोड़ के आसपास था। तो नेट प्रॉफिट में भी वृद्धि हुई है। ईपीएस फिलहाल एक ही है, वन रुपीज़ के आसपास, जो अनचेंज है। तो यहाँ पे चाहे आप प्रॉफिट देखें या रिवेन्यू देखें, जून के मुकाबले बहुत ही बेहतर है। और सिर्फ जून की बात नहीं है, हर क्वार्टर में रिजल्ट काफ़ी बेहतर दिखाई दे रहा है। आप देख सकते हो सितंबर 2023 में 1912 करोड़ के आसपास रिवेन्यू था, जो 24 में देख सकते हो बढ़ के 2410 करोड़ तक पहुंचा है। तो काफ़ी अच्छा बढ़ा है पिछले एक साल में भी रिवेन्यू और प्रॉफिट भी बढ़ा है। सितंबर 2023 में 451 करोड़ के आसपास था, जो इस बार सितंबर 2024 में 546 करोड़ तक पहुंचा है। तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट रिवेन्यू साल दर साल भी बढ़ रहा है और नेटवर्थ में तो ज़बरदस्त जंप है। देख सकते हो कि 2020 में 559 करोड़ के आसपास था, वो 2024 तक 12,234 करोड़ तक पहुंच गया। बहुत ही बड़ा जंप। क्लियरली ये आंकड़े इशारा करे कि आने वाले समय बजाज हाउसिंग बहुत बेहतर कर सकता है। अब एक बार फंडामेंटल भी देखें तो फिलहाल market cap one lakh seven thousand eight hundred ninety one crore के आसपास है। इसका पी रेशियो अगर देखें तो fifty eight point three six का है। इसका P B ratio five point seven four का है और इस industries P ratio twenty four point five five है। Debt to equity ratio three point nine six है और आर ओ इसका nine point eight three percent है। ई पी एस इसका टू पॉइंट टू टू का है और बुक वैल्यू इसकी twenty two point five six है, फेस वैल्यू इसकी टेन है। तो फंडामेंटल इसके ठीक है। अब यहाँ पे टेक्निकल ट्रेंड्स की बात कर ले तो लॉन्ग टर्म के लिए स्ट्रॉन्ग बुलिश सिग्नल दिखाई दे रहे, यानी स्टॉक आने वाले समय बेहतर कर सकता है। शॉर्ट टर्म के लिए फिलहाल सिग्नल बेरिश है, यानी शॉर्ट टर्म में यहाँ पे गिरावट हो सकती है अभी भी। फिलहाल यहाँ पे अगर हम कम्युनिटी सेंटीमेंट की बात कर ले तो जीरो परसेंट बाय की कॉल है, जीरो परसेंट सेल की कॉल है, लेकिन हंड्रेड परसेंट होल्ड की कॉल है। इसका मतलब कोई भी इस लेवल पे खरीदारी करना पसंद नहीं कर रहा है, नहीं बिकवाली करना पसंद कर रहा है, लेकिन लोग इसको होल्ड करना पसंद कर रहे हैं, यानी जिसने भी शेयर खरीदे वो इसको होल्ड करके रख रहे हैं। तो एक अच्छी बात है। ऐसे में एक आने वाले समय स्टॉक कमाल कर सकता है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है। बजाज ग्रुप का ये शेयर आने वाले समय कमाल कर सकता है। अब एक बार हम इसके पिवट लेवल को भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ से इस लेवल से गिरावट होती है, वन हंड्रेड थर्टी वन का पहला सपोर्ट है। अब आप देख सकते हो कि इसी सपोर्ट के आसपास स्टॉक आपको दिखा दे कि सपोर्ट टूटा है। सेकंड सपोर्ट 128 का है, ये सपोर्ट टूट जाता है तो फिर स्टॉक आपको सीधा 123 तक जाता हुआ दिखाई देगा, यानी गिरावट बढ़ सकती है। पॉजिटिव माहौल बना तो 140 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको पार कर लिया तो स्टॉक आपको सीधा 145 तक जाता हुआ दिखाई देगा। अब तेज़ी का दौर और आगे जारी रहा तो फिर स्टॉक आप देख सकते हो कि सीधा तीसरा जो रेजिस्टेंस है 148 के आसपास है, यानी 150 के आसपास स्टॉक जा सकता है। ऐसे में एक अच्छा मौका है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए। लेकिन फ्रेंड्स, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.